जीले के चैनपूर प्रखंड अंतरगज जनावर पंचायप में जेजे एमपी के पुर्व सदस्य की धर्म पतनीवा तीन वर्षिये मासूम बच्चे की गोली मार कर हत्या कर दिये जाने मामले पर जेजे एमपी संगठन का हाथ होने मामले का खंडन करते हुए दूरभाश पर जेजे एमपी के सुप्रीमो कर्मवीर जी ने कहा है कि इस घटना में हमारे संगठन का कोई हाथ नहीं है कुछ लोग हमारे संगठन को बननाम करने के लिए जेजे एमपी संगठन का नाम ले रहे हैं सदसे अशोक लकड़ा उर्फ अमरजीत के पत्नी वा बेटी की हत्या के मामले में पुलिस अधिक्छक डॉक्र एहते शाम वकारीव ने आज अपने कार्याले कच्छ में एक समवाद दाता सम्मेलन आयोजित किया पुलिस अधिक्छक ने बता की बीती रात अमरजीत मोटरसाइकल में सवार होकर अपने परिवार सहित गाउं जा रहा था इसी बीच अग्यात अपराधियों ने नवा टोली वा जनावल गाउं के बीच अंदा धून्त फाइरिंग कर दी जिसके कारण उसकी पत्नी एवं उसकी बेटी की घटना स्थल पर ही मौत हो गई थी इस गोली बारी में अमरजीत घायल हो गया था लेकिन वा किसी तरह भागने में काम्याब हो गया था यह मामला है रातरी में मुझे सूचना मिली थी कि चैनपूर थाना अंतरगर जनावल जो गाउं परता है वहां पे कुछ गोली की घटना मुझे है जिसकी सत्यापन के लिए हमने अनुमंदर पुलिस परकारी चैनपूर खाना परवारी चैनपूर इस्पेक्टर चैनपूर और डुम्री परवारी को इस्पैच किया ताकि घटना की सत्याता जाच हो जाए और उसमें कुछ वहां पर क्या है कौन है उसकी पता लगा तो प्रॉपर लोग सूच बूज से रात भर उधर हमारी चलाए जिसके करम में सुबह अर्ली मॉर्निंग ही इने डेट बॉड़ी मिला जिसमें एक महला थी और एक छोटी बच्ची थी जिनकी मिर्ती हो गई थी जो पता लगने पर बता है कि अमर को भी जायद पूरिन लगी है इसी को लेकर हम लोग लगतार अभ्यान जो हमारा था उसमें हम लोग कूजबूई से काम लेते हुए अमर जो पहले वी केस में वांटेड है उसको अरेश्ट किये और उसी की निशान देही पे हम लोग को एक लबदी मिली है जिसमे एके 56 बरामत किया है छे मैगजीन मिला है मैगजीन गवर गाड मिले है जो वरदी का पार्ट होता है मुबÁIL मिला है और घटनाा से इस सरसे खोगा भी भी जो अमर जो इंजेर्ड है अभी फिशक प्लिस के कि उनके ही साथी अलाकि वो किसी को देखा नहीं है जैसा बताता है लेकिन बोला कि हम मेरे पूर साथी द्वारा घटना को अंजाम दिया गया तो उसी के अनुसार हम लोग केस को आगर तरह संधान में ले जा रहे हैं और आगे जैसे भी जांच में आगे आप लोग